आपको लगता है कि ये सब कुछ खान साहब को ट्रैप करने के लिए ये एक ढोंग रचाया गया था?
ट्रैप पता नहीं उन्हें किसने ट्रैप करना था। खान साहब खुद बहुत बड़े शिकारी हैं।
इस फैमिली में गद्दी नशीनी का एक कॉन्सेप्ट होता है, वो है था?
नहीं, कोई कंसेप्ट नहीं है, ये आप लोगों ने गढ़ा हुआ है कंसेप्ट।
आपकी फैमिली में एक पीर साहिबा मौजूद थी जो कि आजकल पूरी दुनिया में पीरनी के नाम से मशहूर है। कभी आपकी बेटे को, अपने दामाद को नहीं उन्होंने कोई ऑफर कराई कि मैं भी तुम्हें भी वज़ीर आज़म रखें, इमरान खान को बना दिया तो अपने ख़ानदान में से किसी को बनवा देती?
जब ये bushra bibi की शादी हुई है तो उस वक़्त क्या उनका कोई गद्दी नशीन या ये कोई बड़ी फ़कीर और पीर और कुछ नहीं था। ये सब ड्रामाबाजी बाद में हुई। उसके दामाद का भी, मेरे बेटे का भी bushra bibi से कोई कभी टेलीफोन पे भी राब्ता नहीं कि चलो तुम उधर को, हवा हो जिधर की। तो हमारे माशरे में, हमारी सियासत में लोग चलते हैं हवा हो जिधर। जब मैंने सियासत शुरू की थी उस वक़्त तो सियासत को इबादत समझा जाता था, फिर सियासत इबादत से तजारत बन गई और कारोबार बन गया। हम जैसे लोग मिसफिट हो गए।
अस्सलाम वालेकुम जी, Neo Digital के साथ मैं हूँ रूबा अरूज। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत में गुज़िश्ता चंद सालों में हमें बहुत सी तब्दीलियाँ देखने को मिली और स्पेशली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में एक नया ख़ानदान जिसका नाम बारहा सुनने को मिला वो मानिका ख़ानदान था। bushra bibi का जो ताल्लुक़ था इमरान खान से शादी से कबल या फिर जो है वो सूरत हाल उनकी सियासत में इन्वॉल्वमेंट को देखा जाए तो मानिका ख़ानदान को इग्नोर नहीं किया जा सकता। इस वक्त आज की वीडियो में जो मेहमान शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं अता मानिका, ना सिर्फ पाकिस्तान के बड़े सियासतदान हैं, पंजाब की जो एक विलेज साइड की सियासत है, टाउन लेवल की सियासत है, उसको बहुत अच्छे से समझते हैं, बल्कि मानिका फैमिली से भी ताल्लुक़ है। bushra bibi के समधी भी हैं और मानिका ख़ानदान से ताल्लुक़ भी रखते हैं। इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि इस ख़ानदान ने पाकिस्तान की सियासत को कहाँ कहाँ फ़ायदा पहुँचाया और कहाँ नुकसान भी पहुँचाया। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप?
जी वाले, अल्लाह का शुक्र जी, मेहरबानी आप
बहुत शुक्रिया मानिका साहब, आपने वक्त दिया। ये बताइएगा कि मानिका ख़ानदान से आपका ताल्लुक़ ज़ाहिर एक पुराना ताल्लुक़ है, लेकिन bushra bibi को आप कब से जानते हैं और उनके वालिद साहब से, जैसा कि आपने पहले इंटरव्यूज़ में बताया भी है कि दोस्ती भी थी।
जी। bushra bibi तो उसकी हमारे ख़ानदान में शादी हुई, मैं उसके वालिद का चूँकि दोस्त था और उसके दादा मेरे बड़े शफीक बुज़ुर्ग थे।
हम्म, अच्छा,
इस्लामाबाद में जब ये रिहाइश इन्होंने रखी हुई थी, इनके वालिद रियाज ख़ान ने वहाँ एक चाइनीज़ रेस्टोरेंट खोला था
ठीक।
और रिहाइश भी अपनी वहाँ पे उसने उन्होंने रख ली। तो मैं था पहले मजलिस शूरा का मेंबर रहा, उसके बाद मैं एम एन ए इलेक्ट हुआ। तो उन दिनों में उनके घर आना जाना, शाम को खाना खाना, रात को या रेस्टोरेंट पे, तो मैं इन सबको जानता था।
हम्म, bushra bibi की शादी आपके तवासुत से हुई थी?
नहीं, ये अपने डायरेक्ट ही उन्होंने, हमारे बुज़ुर्ग थे मियाँ ग़ुलाम मोहम्मद ख़ान,
क्योंकि
उन्होंने खावर के वालिद जो थे उन्होंने अपना डायरेक्ट ही वो किया था, हमारी इन्वॉल्वमेंट उसमें इस लिहाज से नहीं थी।
ठीक है, यानी कि उनसे सिर्फ दोस्ती का रिश्ता था, असल जो रिश्तेदारी है वो आपकी मानिका फैमिली से थी। khawar manika साहब से आपका क्या रिश्ता है?
रिश्ता तो हमारा एक, हम एक एक कबीला समझ लें हैं, जिनमें कोई चार पुश्त, छः सात आठ पुश्तों पहले एक थे, फिर उससे आगे बनते बनते पुश्तें और, लेकिन ख़ानदान हमारा एक ही रहा।
ठीक, इस फैमिली में जो एक गद्दी नशीनी का एक कॉन्सेप्ट होता है वो है था?
नहीं, कोई कंसेप्ट नहीं है, ये आप लोगों ने गढ़ा हुआ है कंसेप्ट।
अच्छा, कोई पीर मुरीदी नहीं थी?
कोई गद्दी नशीनी वगैरह कख नहीं था, कुछ भी नहीं था। और ना जब ये bushra bibi की शादी हुई है तो उस वक़्त क्या उनका कोई गद्दी नशीनी या ये कोई बड़ी फ़कीर और पीर और कुछ नहीं था। ये सब ड्रामाबाजी बाद में हुई।
अच्छा, आपको लगता है कि ये सब कुछ खान साहब को ट्रैप करने के लिए ये एक ढोंग रचाया गया था?
ट्रैप पता नहीं उन्हें किसने ट्रैप करना था, खान साहब खुद बहुत बड़े शिकारी हैं।
आपको लगता है खान साहब ने आपकी फैमिली को ट्रैप किया, आपके ख़ानदान को ट्रैप किया?
ख़ानदान को तो नहीं किया, मेरी तो उनसे कभी मुलाकात ही नहीं हुई। एच एचसन कॉलेज में मैं उससे सीनियर था, तो वहाँ तो उस ज़माने में जब मैं एचसन कॉलेज में था तो खान साहब का तो ज़िक्र अज़कार ही कोई नहीं था ना।
हम्म। अच्छा मानिका साहब, ये बताइएगा कि जब bushra bibi का एकदम से ये स्कैंडल आया मंज़र आम पे और इद्दत में निकाह, ज़ाहिर है ख़ानदान को तो बहुत फ़र्क पड़ता है और फिर उनकी बेटी आपकी बहू भी हैं, फैमिली में क्या इम्पैक्ट आया, स्पेशली आपकी बहू पे क्या असर हुआ? हमने सुना है कि वो काफ़ी डिप्रेशन में भी चली गई थी।
मेरी जो बहू हैं वो बुशरा से ज़्यादा मियाँ खावर की बेटी हैं, क्योंकि खावर हमारे ख़ानदान में जो हम हैं उनमें से उनके वालिद दादा वो सबसे बड़े तसव्वुर होते थे।
हम्म।
और bushra bibi का तो उसमें कोई किसी किस्म का कोई ना हमारे ख़ानदान में ना bushra bibi के अपने ख़ानदान में कोई इस किस्म का बात थी। ये जो बाद में एक ड्रामा अफसाने काबू करने के लिए लोगों को, वल्लाह आलम, हम तो फिर हमारा तो राब्ता bushra bibi से ख़त्म हो गया जब वो निकाह का जब उनका वो, वो, वो ख़बर आ गई और कंफर्म हो गई तो बेटी को हमने नहीं रोका कि वो अपनी वालदा से ना मिले, मिले, लेकिन हमारा खान उसके दामाद का भी मेरे बेटे का भी bushra bibi से कोई कभी टेलीफोन पे भी राब्ता नहीं।
इमरान खान के भी।
ठीक है। अच्छा, ये बताइएगा कि ये सब ढोंग था, रचाया गया, जिसके भी कहने पे रचाया गया, ये तो चीज़ें अब काफ़ी हद तक क्लियर हो गई हैं। bushra bibi से इमरान खान की मुलाकात हुई कैसे? कैसे, किसने अप्रोच किया?
ये भी अब खुल के बात सामने आ गई है। खावर के बकौल मैंने परसों उसका इंटरव्यू देखा है, उसके बकौल तो बुशरा की बहन जो है वो दुबई में रहती थी, उसने तारुफ कराया इमरान खान का।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन जो हम तक इतला पहले थी वो यही थी कि औन चौधरी लाया था इसको।
और औन चौधरी से कैसे मुलाकात हो गई bushra bibi की?
ये मुझे नहीं पता कि औन चौधरी नहीं है, लेकिन वो ले आया bushra bibi को, टेलीफोन पे कहा होगा कि वो मिलना चाहते हैं।
क्योंकि वो तो पाक पतन के भी नहीं है।
और वो एक इलेक्शन हो रहा था उधर लोधरा में, जहांगीर खान तरीन साहब का बाई इलेक्शन, तो वो तरीन साहब के हक में दुआ कराने आया, ले आया था उसको।
अच्छा।
और वो उसने इत्तेफाक था या क्या था, वो इलेक्शन तरीन साहब जीत गए।
हम्म
फिर बाद में यही सुना है कि उसका बड़ा कोई नफ्सियाती असर हुआ और ये बड़े पहुंची हुई चीज़ है, इनसे दुआ कराया करें।
अच्छा, आ, बहुत से आ, ऐसी बातें भी हो रही हैं, ये तो वो बातें ना जो एक तरफा हैं, बहुत सी इस तरह की भी हम लोग बात सुनते हैं कि manika family ने भी bushra bibi के इमरान खान से निकाह के बाद खातून अव्वल बनने के बाद बहुत फ़ायदे उठाए, जिनमें khawar manika साहब खुद भी शामिल हैं, उनके बच्चे शामिल हैं, उन्होंने उनकी
यही है। देखिए माने का ये आप बड़ी कंफ्यूजन फैलाते हैं।
जी
फैमिली में तो मैं भी शामिल हूँ, हमारी तो कभी टेलीफोन पे बात नहीं हुई
नहीं, आपने कोई फ़ायदा नहीं उठाया, आपकी बहू ने भी कोई फ़ायदा नहीं उठाया अच्छा, इस तरह की हम पे तो खबरें कि फराह गोगी का तो नाम है, इनकी फैमिली ने, इनके बेटों ने, इनकी उनके जो एक्स हस्बैंड हैं उन्होंने बड़ा फ़ायदा उठाया, ठेके लिए, करप्शन की, बहुत सारा पैसा इकट्ठा किया।
ना। कहाँ ठेके, वो बेटे ने शायद इस्लामाबाद में सुनते हैं कि इस्लामाबाद में कंस्ट्रक्शन के वालों के साथ उसने कुछ अच्छा काम किया था। वो जो अब बेटा उनका दुबई में, जिसके मुतल्लिक़ खावर साहब ने कहा है कि वो वहाँ मुलाजमत कर रहे हैं। और बाकी मेरा ख़्याल तो जहाँ तक मेरा ख़्याल है, छोटा बेटा मूसा और दोनों बेटियाँ भी मेरा ख़्याल है, दोनों, इन्होंने कोई फ़ायदा नहीं हुआ।
अच्छा, ये भी बताइएगा कि आपने ज़ाहिर है बेटे का रिश्ता किया था इस फैमिली के साथ, तो देखभाल के ही किया होगा। पहले जो khawar manika साहब की फैमिली थी और अब उनके मुआशी हालात में, उनके लाइफस्टाइल में कोई फ़र्क नज़र आया आपको?
यकीनन कुछ फ़र्क नज़र आया। मसलन पहले वो यही उनका घर था मॉडल ये गुलबर्ग में, उनके वालिद ने वो बनाया था, तामीर किया था।
हम्म
तो ये पिंकी और खावर भी वहीं रहते थे और बाकी बहन भाई भी वहीं रहते थे भाई।
हम्म
तो उसके अलावा हमने तो और कोई नहीं देखा। एक खावर ने सुना है, मैंने नहीं देखा। वो bani gala में कोई छोटा सा घर है एक बनाया है, और वो उस उस वक़्त तो वो मुलाजमत में था शायद,
हम्म बाद में बनाया, ये इमरान खान की हुकूमत में बनाया,
ये मुझे नहीं पता जी, ना मैं कभी उस घर को जाके देखा है ना गया हूँ।
ठीक है। अच्छा, आप ये बताएं, आप पाकिस्तान की सियासत में भी रहे हैं और आप बड़ा अच्छे से समझते हैं कि किस तरह से मजहबी टच दे के कभी फ़िरका वारियत के नाम पे, कभी बरादरी के नाम पे लोगों को गुमराह किया जाता है सिर्फ वोट लेने के लिए। ये जो तरीक़ेकार इमरान खान की हुकूमत में अपनाया गया, bushra bibi ने जो एक ढोंग रचाया, इसका कितना नुकसान हुआ है हमारी सियासत को?
असल में देखें, अंग्रेज़ बहादुर का छोड़ा हुआ एक विरसा है,
हम्म
उसको तो लगे कोई तीन सौ साल से ज़्यादा, आहिस्ता आहिस्ता वो इस नौबत पे पहुंचा।
हम्म
आपको पता है कि इंग्लैंड में औरत को राइट टू वोट कौन से साल में मिला था?
बहुत देर बाद।
बहुत देर बाद।
हम्म
आहिस्ता आहिस्ता जब एजुकेशन का एक लेवल उनका हो गया सोसाइटी में, हमारे यहाँ अब रूल ऑफ मेजॉरिटी का मतलब ईमानदारी से रूल ऑफ जहालत है और तो कुछ नहीं।
हम्म ठीक।
तो ये उसमें हर चीज़ काम कर जाती है। हमने देखा है कि लोग हमसे दुनियादारी के काम काज लेते थे। दीपालपुर में जब मैं इलेक्शन लड़ता रहा, यहाँ भी पता चलना जी फ़लाँ साहब वो फ़लाँ बंदे के तो फ़लाँ पीर आ गया है जी रावी से, ना कभी उसका हमसे कोई तारुफ है, वो उनसे होगा मुरीदों से, उनको ठगते हैं,
हम्म हम्म
वोटों की खातर पहुंच गए। और जिन्होंने वोट फिर नहीं देना होता था वो पीर साहब को खिला पिला के नज़र न्याज दे के और रुख्सत कर देते थे, झूठे वादे करके। वोट पीर साहब के कहने पे नहीं देते थे, क्योंकि उनको अपने माहौल में देखना होता है।
ठीक।
तो <clears throat> नुकसान तो हुआ है, लेकिन असल नुकसान की जो वजह है वो जहालत है।
ठीक।
देखें ये जो है ना, ये पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ये बहुत अच्छी है, लेकिन उस वक्त उस ऐसे मुआशरे में चल सकती है जिसमें एजुकेशन का लेवल और इकोनॉमिक अच्छा लेवल हो सोसाइटी में, मुआशरे में।
हम्म,
उसके बगैर हम चलाने के सत्तर साल चक्कर में पड़े हुए हैं, क्या एंड रिज़ल्ट क्या है? एंड रिज़ल्ट है क्या?
बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। 2018 में इलेक्शन से पहले इलेक्टेबल्स धड़ाधड़ पीटीआई में जा रहे थे, जहांगीर तरीन का जहाज़ इस्तेमाल हो रहा था, बहुत सारा काम हुआ। आज वही सब कुछ नून लीग के लिए किया जा रहा है।
इस पूरे मुआशरे ने मौलाना हाली का एक मिसरा है जो तावीज़ बनाकर गले में डाला हुआ है और वो वो सुबह सुबह शायद वो तावीज़ पानी में घोल के पीते भी हैं कि चलो तुम उधर को, हवा हो जिधर की। तो हमारे मुआशरे में, हमारी सियासत में लोग चलते हैं हवा हो जिधर की, और हवा का उन्हें एहसास या पता चल ही जाता है, जैसे आजकल चल रहा होगा। अठारह में भी पता चला।
आपकी नज़र में, आप नाइन्टीज़ से बल्कि उससे पहले से सियासत कर रहे हैं, आपकी नज़र में सलूशन क्या है? क्या हम यही सब कुछ फेस करते रहेंगे, हमारी अगली जनरेशन्स भी यही सब देखती रहेंगी?
हमारी जनरेशन जब तक अच्छी तालीम नहीं हासिल करेंगी यही खुशी होता रहेगा, शायद इससे ख़राब ही हो। मैं समझता हूँ कि लेवल जो हमारी सियासत का है, वो जब मैंने सियासत शुरू की थी उस वक़्त तो सियासत को इबादत समझा जाता था।
ठीक,
फिर हमारे सामने ही बतदरीज वो क्या कहा था इकबाल ने कि था जो ना खूब बतदरीज वही खूब हुआ।
वाह,
वो इसलिए हमारे सामने सब कुछ हुआ है और वो फिर सियासत इबादत से से तजारत बन गई और कारोबार बन गया। हम जैसे लोग मिसफिट हो गए।
ठीक है। आपने बड़ी खूबसूरत बात की कि जहालत सबसे बड़ी वजह है।
जी बिल्कुल।
इमरान खान जैसा ऑक्सफोर्ड से पढ़ा हुआ, दुनिया भर के सेलिब्रिटी बनने वाला बंदा, वो भी इसी सब चक्रों में आ गया, उनको भी फिर आप जाहिल ही कहेंगे?
वो फिर उसको समझ नहीं आई, या जो वो समझता था हासिल करना, उसे नज़र आया कि यही तरीका है उस चीज़ का हसूल जो वो हासिल करना चाहता।
अच्छा, आपकी देखें फैमिली में एक पीर साहिबा मौजूद थी जो कि आजकल पूरी दुनिया में पीर पीरनी के नाम से मशहूर हैं। कभी आपकी बेटे को, अपने दामाद को नहीं उन्होंने कोई ऑफ़र कराई कि मैं भी तुम्हें भी वज़ीर आज़म रखें, इमरान खान को बना दिया तो अपने ख़ानदान में से किसी को बनवा देती?
उसको टेलीफोन उन्होंने किया था 2018 के इलेक्शन के पहले, कि हम पीटीआई की टिकट ले लो, उसने कहा मैंने नहीं लेनी।
अच्छा, ऑफ़र की थी।
जी, और ये भी कहा था कि अगर टिकट नहीं लोगे तो फिर हारने की तैयारी भी कर लो। उसने कहा वो अब हर वक्त तैयार रहते।
अच्छा, एक लास्ट पे ये बता दीजिएगा कि जो इंटरव्यू लास्ट khawar manika साहब ने दिया है उसमें उन्होंने बहुत सारे कुछ सही कुछ गलत इल्ज़ामात या फिर कहें दिल की भड़ास निकाली, इस मौके पे क्या उनके पीछे कोई ऐसा ख़ास मकसद है, एजेंडा है जो इस मौके पे उन्होंने ये इंटरव्यू दिया?
सही। मेरा ख्याल में तो वो आज़ाद पंछी है ही नहीं,
ठीक।
और ना उसने इंटरव्यू शायद अपनी मर्ज़ी से दिया है। और अब तो ये भी सुन रहे हैं कि उसका एक और इंटरव्यू भी आ रहा है, तो देखते हैं अगर कोई दूसरा इंटरव्यू भी आ जाता है।
हम तो सुन रहे हैं कि आपकी समधी साहिबा का भी कोई इंटरव्यू आने वाला है।
उसका तो आना चाहिए था बहुत पहले।
अच्छा, आज हमारी आज की यूथ को, आज के सियासतदानों को एक आखिरी पैगाम दे दें।
मेरा पैगाम क्या होना है जी, मैं तो यही कहूँगा कि हमारे अहले सियासत जो हैं, मैं आपको ये एक अजीब बदनाम तो हम सब हो गए ना, सियासतदान, सियासत करने वाले, सियासत में हिस्सा लेने वाले, लूट गए, लुटेरे, फलाना, जो कुछ भी कहा जाता रहा। मैं आपको बताऊं, एक बहुत ही महदूद लोग होते हैं जो हुक्मरान असल होता है उसके गिर्द वो अपना हल्का बना लेते हैं, पाँच ना हुए कभी दस हो जाएंगे। बाकी जो वो तीन सौ मेंबर असेंबली के हैं बेचारे, वो तो तनख्वाह से उनका वहाँ खर्चा भी नहीं पूरा सही होता, और बदनामी में सबसे सब बदनाम हो जाते हैं।
हम्म। ठीक।
तो पैगाम मेरा तो यही है कि अपने अपने हलकों में तालीम को आम करें,
हम्म।
क्योंकि वो जो तबका असल है ना इस मुल्क में, अस्सी फीसद तो वो जाहिल है।
एग्री।
हम अपनी झूठी फिगर्स बनाकर वर्ल्ड, मुझे मैं वज़ीर तालीम, मैं नाइन्टी फोर में वज़ीर तालीम रहा था पंजाब में, और मुझे पता है ना कैसे फज फिगर्स करके वर्ल्ड बैंक को या उन लोगों को या बाहर वालों को बताने के लिए हम अपनी फ़िगर ख़राब करके पेश करते थे, जैसे हम अस्सी परसेंट हो गए हैं जी, लेकिन नहीं, हकीकत उसके बरक्स थी।
ठीक। हम्म।
अब क्या तालीम हम दे रहे हैं? बीए पास को ले आए, एक फ़िक्रा नहीं अंग्रेज़ी का सही लिख सकते, तो क्या फ़ायदा है वैसी तालीम का?
ठीक।
ये तो फिर बेरोज़गार पैदा करने वालों की फैक्ट्रियाँ हैं। और जो हमारे हमने देखा नहीं अपने माहौल में सात जगह, ये बेरोज़गार पैदा करने के की, की फैक्ट्रियाँ हैं हमारे जो तालीमी अदारे हैं।
ठीक। बहुत शुक्रिया मानिका साहब आपके वक्त का, अपनी सेहत की ख़राबी के बावजूद हमें टाइम दिया। और ज़रूरी इसलिए था कि manika family से इनका ताल्लुक़ है और इस फैमिली ने पाकिस्तान की सियासत को, पूरी फैमिली ने नहीं किसी एक शख्सियत ने ख़ासा नुकसान पहुंचाया, ख़ास तौर पे हमारे उन मासूम लोगों को जो कि एक मज़हब के नाम पे यकीन कर लेते हैं और अंधी तकलीद करने लग जाते हैं। आपकी इस पे क्या राय है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर आगाह कीजिएगा।